हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे Moto G31 में और OppoA55 में और देखते हैं कि बेस्ट फ़ोन कौन सा है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं डिस्प्ले क्वालिटी से। तो मोटो की है डिस्प्ले 6.4 इंच की, रेजुलेशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस सौ पिक्सल और स्क्रीन एमोलेड डिस्प्ले। और ओप्पो की डिस्प्ले 6.5 इंच की, रेजुलेशन सात सौ बीस मल्टीपल सोलह सौ पिक्सल और screen I P S L C D display और डिस्प्ले क्वालिटी में मोटो बेस्ट है। बात करते हैं प्रोसेसर की, तो मोटो का है मेट ए का जी एटी फाइव का, C P U two point zero का हार्ट ऑक्टा कोर का, ट्वेल्व नैनोमीटर्स का फिनफेट, जी पी यू है जी बावन का। और ओप्पो का जो प्रोसेसर है वो है मेट ए का जी थर्टी फाइव का, C P U two point three का हार्ट ऑक्टा कोर का और ट्वेल्व नैनोमीटर्स का फिनफेट और प्रोसेसर क्वालिटी में मोटो बेस्ट है। बात करते हैं बैक कैमरा की, तो दोनों का है ट्रिपल। मोटो का जो मेन कैमरा है पचास का, फिर एट का, फिर टू का। ओप्पो का मेन कैमरा है पचास का, फिर टू का और फिर टू का। बात करते हैं फ्रंट कैमरे की, तो मोटो का है तेरह का, ओप्पो का है सोलह का और कैमरा की क्वालिटी में ओप्पो बेस्ट है। बात करते हैं बैटरी लाइफ की, दोनों में सेम है, पाँच हज़ार एम एच की मिल जाती है और दोनों की बैटरी नॉनेबल है, आप दोनों की बैटरी को निकाल नहीं सकते। बात करते हैं चार्जर की, तो मोटो में है टेन वाट का, ओप्पो में है एटीन वाट का। दोनों में टाइप्स का सपोर्ट है, दोनों में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस लॉक भी मिल जाता है। और आपको मोटो में ट्रिपल सिम नहीं मिलती, ओप्पो में ट्रिपल सिम मिलती है। दोनों की है वारंटी एक साल की और दोनों में रैम भी सेम है, चार जी बी और छः जी बी की। और दोनों फ़ोन की मेमोरी भी सेम है, चौंसठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी की और दोनों की वारंटी है एक साल की। और दोनों में ही आपको एंड्रॉयड इलेवन मिलता है। बात करते हैं प्राइस की, तो मोटो का है एक्सपेक्टेड प्राइस तेरह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये और ओप्पो का है स्टार्टिंग प्राइस पंद्रह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये। तो फिर आपको दोनों फ़ोनों में से कौन सा फ़ोन पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आपको दोनों में से कोई फ़ोन लेना है तो आप मोटो के साथ जा सकते हो, ये बेस्ट है। अगर आपको बेस्ट कैमरा लेना है तो आप ओप्पो के साथ भी जा सकते हो।